जय माता दी दोस्तों, TAPOBHOOMI Classes पर मैं अवधेश भदौरिया आप सभी का स्वागत करता हूं। एमपी पुलिस कांस्टेबल के एग्ज़ाम चल रहे हैं दोस्तों, और इन एग्ज़ाम के बेस पर मैथ में एक नए पैटर्न का सवाल आने लगा है। 16 अगस्त की थर्ड शिफ्ट में हमने देखा कि यहाँ पर इस तरीके के वर्गमूल पूछे जा रहे हैं। Under root eight plus two under root fifteen की वैल्यू पूछी गई थी। इसी सवाल को इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि आठ प्लस दो अंडर रूट पंद्रह का वर्गमूल बताइए। चूंकि आज ये पहली बार प्रश्न पूछा गया है, अब आप यकीन मान के चलिए कि आपको हर शिफ्ट में इस पैटर्न पे सवाल मिलेगा। और मैं ना केवल ये पैटर्न बताऊंगा, साथ ही साथ आपको ये भी बताऊंगा जब आपका निगेटिव पैटर्न आ जाएगा, निगेटिव बीच में माइनस आ जाएगा, तब ये सवाल आपका किस तरीके से परिवर्तित हो जाएगा। साथ ही साथ कुछ और भी टाइप होंगे, तो यहाँ पर हम कुल तीन टाइप आपके डिस्कस करेंगे और इन तीन टाइप से बाहर आपका एग्जाम में प्रश्न नहीं जाएगा। ये प्रश्न बहुत ही सरल है। अभी हम 19 तारीख तक, इसी 19 तारीख तक, 19 अगस्त तक आपको एनालिसिस नहीं बनाकर दे पा रहे हैं क्योंकि मेरे एग्जाम्स चल रहे हैं, ठीक है। तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर जो बच्चे हमको जैसे भी रफ क्वेश्चन भेजते हैं मैं पूरा का पूरा वहीं पे डाल देता हूँ, जैसा भी बच्चे भेजते हैं वैसा का वैसा ही डाल देता हूँ, ठीक है। 20 तारीख से आपको रेगुलर एग्जाम एनालिसिस भी मिलेंगे। ये एक छोटा टॉपिक था, मैंने सोचा इसको जल्दी से कवर किया जा सकता है। तो दोस्तों देखो, यहाँ पर सबसे पहले तो हम ये समझें कि इस तरीके के सवालों को सॉल्व कैसे करना है। तो देखो कैसे सॉल्व करना है आप समझिए। आपको क्या करना है, ये देखिए अंडर रूट आठ प्लस दो अंडर रूट पंद्रह का मान निकालना है, या फिर हम ऐसे समझ सकते हैं कि आठ प्लस दो अंडर रूट पंद्रह का वर्गमूल निकालना है। तो बहुत से बच्चे तो इसको क्या ना ऑप्शन से भी कर लेते हैं। कैसे? उन्हें पता है कि भाई इतने का हमको वर्गमूल निकालना है, तो जो ऑप्शन दिया गया है ना, ऑप्शन का वर्ग कर देंगे तो हमको इसके बराबर मिल जाएगा। मान के चलिए हमने पहले ऑप्शन का वर्ग किया तो इसके बराबर नहीं मिला, दूसरे ऑप्शन का वर्ग किया तो इसके बराबर मिल गया, तो ये दूसरा ऑप्शन ही आंसर हो जाएगा। बहुत से बच्चे इस तरीके की जुगाड़ से भी प्रश्न को हल करते हैं, लेकिन मैं आपको यहाँ पर एक्चुअल प्रश्न को हल करना सिखाता हूँ। देखिए आपको एक फॉर्मूला तो पता ही होगा, ए प्लस बी का होल वर्ग बराबर क्या होता है, ए वर्ग प्लस बी वर्ग प्लस टू ए बी। ये आप सभी लोग जानते हैं, ठीक है। अगर हम यहाँ पर ये कहें कि अगर मान के चलिए ये सवाल कुछ ऐसा ही है कि हमने यहाँ दोनों तरफ अंडर रूट लगा दो, तो इस तरफ भी अंडर रूट, इस तरफ भी अंडर रूट, यानी कि कोई एक संख्या भीतर लिखी हुई है उसका वर्गमूल हमको निकालना है, तो क्यों ना उस संख्या को दो संख्याओं के जोड़ या घटाने के वर्ग के रूप में प्रदर्शित कर दिया जाए। तो बाद में क्या होगा कि ये जो वर्ग होगा उससे ये वर्गमूल कट जाएगा और हमारा आंसर आ जाएगा। तो यही प्रक्रिया हम यहाँ पर अपनाते हैं। तो ये प्रक्रिया अपनाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, ये जो संख्या है ना आठ प्लस दो अंडर रूट पंद्रह, इसको किन्हीं दो संख्याओं ए प्लस बी के होल वर्ग के रूप में इसको प्रदर्शित करना पड़ेगा। अब ए और बी हमको कैसे मिलेंगे ये समझिए। देखिए ये जो पूरा फॉर्मूला है ना, इस फॉर्मूले में आपको टू ए बी यहाँ पे दिख रहा है और यहाँ पर ये दो संख्याओं का वर्ग A square plus B square, और यहाँ पर आप देखोगे तो आपको क्या करना है, एक संख्या तो पूरी पूरी लिखी हुई है, ठीक है, एक संख्या में अंडर रूट वाला पार्ट भी है और वैसा पार्ट भी है, ठीक है, बिना अंडर रूट का। तो इसको उठा लो, हमेशा इसको उठा लो, जैसे ये उठा लिया मैंने दो अंडर रूट पंद्रह, और इसकी तुलना कर दो टू ए बी से। किससे तुलना कर देंगे इसकी, टू ए बी से तुलना कर देंगे। अब क्या करेंगे, काटो, दो से दो काट दिया। अब यहाँ क्या बचा, अंडर रूट पंद्रह बराबर ए गुणा बी। अब बताओ पंद्रह के आप क्या कर लो, पंद्रह के आप गुणनखंड कर लो। तो गुणनखंड कैसे हो सकते हैं, एक और पंद्रह हो सकता है, तीन और पाँच हो सकता है, यही गुणनखंड हो सकते हैं। अब आपको वो गुणनखंड चाहिए जिनका वर्ग करके जोड़ोगे तो आठ आ जाए, ठीक है। देखो या देखो यहाँ देखो ये पंद्रह लिखा है अंडर रूट में, तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, अंडर रूट तीन गुणा अंडर रूट पाँच लिख सकता हूँ बराबर ए इंटू बी। तो ए का मान अंडर रूट तीन आ गया, बी का मान अंडर रूट पाँच आ गया। अब यहाँ पर एक बार वर्ग करके देख लो, अंडर रूट तीन का वर्ग करोगे तो तीन आया, अंडर रूट पाँच का वर्ग करोगे तो पाँच आया, दोनों को जोड़ोगे तो कितना आएगा, आठ आएगा। चूंकि यहाँ पर आठ दिया है तो यही मान सकते हैं। अगर हम एक और पंद्रह लेते तो क्या आता, अंडर रूट एक गुणा अंडर रूट पंद्रह, जब इनका वर्ग करते तो ये एक होता और इसका वर्ग करते तो ये कितना होता हमारा, पंद्रह होता, यानी कि सोलह आ जाता। चूंकि यहाँ पे सोलह नहीं दिया है तो हम ये पहले वाले इस, इस कॉम्बिनेशन को नहीं लेंगे, तीन और पाँच वाले कॉम्बिनेशन को लेंगे। तो यहाँ पर हमको वो कॉम्बिनेशन पता चल गया, यानी ए और बी के मान पता चल गए, ठीक है। अब यहाँ थोड़ी जगह कम थी, चलो ए और बी के जैसे ही मान पता चल गए, फिर अब हम आगे क्या करेंगे, देखो ए और बी के हमको मान पता चल गए, कितने आ गए ए और बी के मान, अंडर रूट तीन और अंडर रूट पाँच। अब देखो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, इसी को हम लिख सकते हैं कि अंडर रूट तीन का वर्ग प्लस अंडर रूट पाँच का वर्ग, ये क्या हो गया अपने आप में आठ हो गया, आठ को मैंने इस तरीके से लिख दिया, प्लस दो अंडर रूट तीन इंटू अंडर रूट पाँच। अब ये क्या बन गया, ए का वर्ग प्लस बी का वर्ग प्लस टू ए बी। ये होता क्या है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, अंडर रूट तीन प्लस अंडर रूट पाँच का होल वर्ग। यानी कि ये जो संख्या थी, ये जो संख्या थी इसको हम कैसे लिख सकते हैं, अंडर रूट तीन प्लस अंडर रूट पाँच का होल वर्ग लिख दिया, और इसके ऊपर क्या लगा है, अंडर रूट लगा है। तो ये जो वर्ग से ये अंडर रूट कट जाएगा और इसका मान कितना आ जाएगा, अंडर रूट तीन प्लस अंडर रूट पाँच आ जाएगा। तो हमारा ये बी आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये तो चलिए मैंने आपको एक सवाल समझाने के लिए इतनी मेहनत की, अदरवाइज आपको कोई भी सवाल आएगा आपको कुछ नहीं करना है, भीतर का ये वाली जो वैल्यू है ना इसके माध्यम से ए और बी के मान निकाल लेने हैं, और अगर बीच में प्लस लगा हुआ है तो सीधे प्लस वाले को आंसर लिख देना है ए और बी के मान के सहित। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, एक माइनस वाला सवाल देखते हैं, क्योंकि माइनस वाले में थोड़ा आंसर अलग आएगा। अब बहुत से बोले बच्चे क्या सोचते हैं कि चलिए प्लस वाले का आंसर अंडर रूट तीन प्लस अंडर रूट पाँच था, तो माइनस वाले का आंसर अंडर रूट तीन माइनस अंडर रूट पाँच आ जाएगा और ये सही आंसर हो जाएगा। और ऑप्शन में भी बी पे दिया है, बहुत से बच्चे यहीं पे लगा के आ जाते हैं और गलती हो जाती है। ठीक है, क्योंकि इसका आंसर आएगा डी। क्यों आएगा डी, आइए समझते हैं। देखिए, देखो हमको जब इसका अंडर रूट निकालना है, किसी भी संख्या का आपने बचपन में भी पढ़ा होगा, अंडर रूट क्या होता है, अंडर रूट चार अगर निकालना है तो इसके सही मान क्या होते हैं, प्लस माइनस दो। एक बार प्लस लेना है, एक बार माइनस लेना है। क्यों? क्योंकि प्लस दो का भी वर्ग करोगे तो चार आएगा, माइनस दो का भी वर्ग करोगे तो भी चार आएगा। आएगा कि नहीं? अब ऐसे ही यहाँ पर देखिए, जैसे ही मुझे ये सवाल देखा, मैंने ए और बी के मान निकालने की कोशिश की। देखो जैसे मुझे दो अंडर रूट पंद्रह दिखा तो मैंने दो अंडर रूट पंद्रह की टू ए बी से तुलना की, इससे ये कट गया, तो ए और बी कितने आ गए, अंडर रूट तीन गुणा अंडर रूट पाँच आ गए, कुछ इस तरीके से। ठीक है, जब हमको ए और बी मिल गए तो यहाँ पर ये फॉर्मूला बन जाएगा कि अंडर रूट तीन का वर्ग प्लस अंडर रूट पाँच का वर्ग माइनस दो गुणा अंडर रूट तीन गुणा अंडर रूट पाँच। तो ये क्या बन गया, A square plus B square minus two A B बराबर क्या होता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, यानी कि कितना आ जाएगा, अंडर रूट तीन माइनस अंडर रूट पाँच का होल स्क्वायर। तो अगर ये आ जाएगा तो इस हिसाब से आंसर क्या हो जाएगा हमारा, हमको क्या चाहिए, इस पूरे का क्या चाहिए, वर्गमूल, इस पूरे का क्या चाहिए, वर्गमूल। तो ये वर्ग से ये कट जाएगा तो आंसर आ जाएगा अंडर रूट तीन माइनस अंडर रूट पाँच। लेकिन यहाँ पर हम एक गलती कर गए, क्या प्लस माइनस लेना भूल गए, हमने तो डायरेक्ट प्लस ही निकाल दिया, तो अंडर रूट तीन माइनस अंडर रूट पाँच आ गया। अब मान के चलिए हम प्लस माइनस ले लिए होते तो हमारा आंसर ये होता और दो आंसर हमारे आते। अब दो आंसर जब आते तो एक बार प्लस लिया तो, तो आंसर आ गया अंडर रूट तीन माइनस अंडर रूट पाँच, और जब हम माइनस लेते, जब माइनस लेते तो आंसर क्या होता है, माइनस का गुणा होता है तो अंडर रूट तीन माइनस का और माइनस माइनस प्लस तो अंडर रूट पाँच प्लस का, यानी कि हमारा आंसर क्या हो जाता है, अंडर रूट पाँच माइनस अंडर रूट तीन। तो ये दोनों ही आंसर हमारे सही होते, यानी कि ये आंसर और ये आंसर दोनों सही होते तो डी आंसर हमारा हो जाता। क्लियर है? तो यहाँ पर आपसे गलती हो सकती थी, तो ये भी मैंने आपको बता दी। जब भी माइनस का आएगा आपके दो आंसर आपको निकालने हैं, ठीक है। अगर ऑप्शन में, ऑप्शन में इन दोनों में से एक ही दिया है तो वो टिक कर देना है, अगर दोनों दिए हैं तो दोनों का ऑप्शन होगा कि भाई दोनों टिक कर देंगे, ठीक है। आप उत्तर की भी जांच कर सकते हैं, इसका भी वर्ग करोगे, देखो इसका वर्ग करोगे तो कितना, ए का वर्ग तीन, बी का वर्ग पाँच, दोनों जुड़ गए, माइनस दो अंडर रूट पंद्रह, ठीक है, दो अंडर रूट तीन गुणा पाँच, इसका पाँच, इसका तीन और ये बीच में माइनस दो अंडर रूट पंद्रह, इसका भी वही, यानी कि वर्ग करने पे दोनों वही संख्याएं आ रही हैं, ठीक है। तो ये दो पैटर्न तो हो गए, एक प्लस वाला पैटर्न बिल्कुल सरल है, तुलना करके बस ए और बी के मान निकाल ले हैं, ठीक है। देखिए प्लस वाले में भी बहुत से बच्चे कहेंगे कि इसमें सर आपने प्लस माइनस क्यों नहीं लिया, इसमें भी अगर आप प्लस माइनस ले लेंगे तो क्या होगा, एक बार प्लस ले लिया तो कितना आ गया अंडर रूट तीन प्लस अंडर रूट पाँच, एक बार माइनस ले लिया तो माइनस अंडर रूट तीन माइनस अंडर रूट पाँच, तो ये भी आपका एक आंसर होगा, ये भी आपका एक आंसर होगा, लेकिन जनरली ये प्लस की ही संख्या मानी जाती है एक तरीके से, ठीक है। और इसका भी वर्ग करोगे तो वही आएगा, और अगर ये, ये पर आपको ऑप्शन में दिखेगा नहीं, लेकिन अगर ये भी आपको ऑप्शन में दिख रहा है और ये भी आपको ऑप्शन में दिख रहा है तो यहाँ पर भी आप दोनों आंसर लगा सकते हो, ठीक है, क्योंकि वर्गमूल हमेशा दो आते हैं आपके। चलो आगे बढ़ते हैं। देखिए एक ऐसा भी सवाल आ सकता है जहां पर क्या है ना, आपको तुलना करने में थोड़ी कठिनाई हो सकती है, लेकिन बस जब आपको ये दो नहीं दिख रहा है, यहाँ पे थोड़ा अलग-अलग दिख रहा है, तो ऐसी, ऐसी समय में आपको क्या है, धीरज नहीं खोना है, आपको तो यहाँ पर तुलना करनी है। ये जो छः अंडर रूट सात है इसकी तुलना आपको टू ए बी से करनी है, जैसे करते चले आ रहे हो वही काम करना है। दो से इसको काटो काटो, ये तीन आ गया, ठीक है, तो तीन अंडर रूट सात। अब यहाँ पर चेक कर लो कि ए और बी के ये मान ठीक हैं कि नहीं, कि ए की जगह अगर हम तीन ले लें और बी की जगह अंडर रूट सात ले लें तो ए स्क्वायर कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर नौ हो जाएगा और बी स्क्वायर कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर एक्चुअली में क्या है ना, मैंने ये सवाल बनाते समय थोड़ा गलती कर दी, यहाँ तिरसठ लिख दिया, तिरसठ नहीं लिखना था, यहाँ मुझे सोलह लिखना था, ठीक है, सोलह। अब देखो, अब चूंकि सवाल में कितना लिखा है, यहाँ पे सोलह लिखा हुआ है और यहाँ इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, सोलह आ जाएगा, चौके बन गया हमारा काम, ठीक है। तो यहाँ पर कितना आ गया हमारा, तो ए और बी के मान आ गए, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, ए प्लस अंडर रूट सात, ये आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि जब आप पूरा सॉल्व करोगे तो क्या होगा, तीन प्लस अंडर रूट सात का होल वर्ग आ जाएगा और उसी का अंडर रूट करना है, दोनों कट जाएंगे तो तीन प्लस अंडर रूट सात। मतलब ऐसे सवाल आपको अब पूरे सॉल्व नहीं करने। अब बहुत से बच्चे कहेंगे सर यहाँ सोलह की जगह बीस होता तो, तो वो आपसे नहीं पूछते, क्योंकि फिर आप इसको सॉल्व नहीं कर पाते, तो आपको ऐसा क्वेश्चन थोड़े ही पूछेंगे। अब क्या है कि जैसे ही आपको ए और बी के मान दिखने लगेंगे ना, आप तुरंत आंसर बता दोगे। बीच में माइनस लगाए तो आप दो आंसर बता दोगे, बीच में प्लस लगाए तो आप एक ही आंसर बता दोगे, है कि नहीं। तो ये बहुत ही सरल सवाल है, कोई इसमें कठिन नहीं है। आपको कोई भी दिक्कत, हैरानी, परेशानी होती है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और अभी 19 तारीख तक मैं एनालिसिस नहीं दे पा रहा हूं, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, एट एट the rate TAPOBHOOMI है, ठीक है, अगर सर्च करोगे मिल जाएगा। और आप इस नंबर पे double eight three nine double four nine one zero nine पर अपने प्रश्न हमें भेज सकते हैं। धन्यवाद, जय माता दी।